Hello friends, welcome back, दोस्तों बात करेंगे आज के इस वीडियो में केटीजन से जुड़ी कुछ लेटेस्ट अपडेट्स की उसके साथ यहाँ पर लेवल्स कितने इंपोर्टेंट होने वाले हैं सबसे बड़ा सवाल है इसका सप्लाइ कितना रह सकता है और इसका प्रॉफिट आपको कितना हो सकता है मतलब इसका प्राइस किस लेवल पर आपको देखने को मिलेगा जब यहाँ पर लिस्ट होगा इस पर लगातर वर्क कर रहे हैं तो एक बड़ा benefit आपको मिलने वाला है एक बड़ा head drop आपको मिल सकता है comparison में other projects के क्योंकि इसका supply जिससे आप से बताया जा रहा है इतना जादा नहीं होने वाला है पहली बात कर लेते हैं अगर आप telegram से connected नहीं है तो जुड़ जाए लिंक वीडियो की description में अगर आप ये सोच रहे हैं कि यहाँ पर जुड़ने से क्या फाइदा होगा तो फाइदा आपको अपने आप पता चल जाएगा आप जुड़ कर देखिए हर एक update हर एक टास्क हम यहाँ पर instantly provide करते हैं केटिजन की बात करें यहाँ पर listing confirm हो चुकी almost कब आने वाला है ये 20 September को आने वाला है एक्षेंजर ने आपर announcement करना शुरू कर दिया है बीड़गेट की दरब से को कोई की दरब से उसके अलावा भी कहीं सारे लेक्षेंजर जिन्होंने यहाँ पर announce कर दिया है कि वो इसे available कर रहे हैं लेकिन बात जब आती है यहाँ पर इसके price की तो इसका price कितना देखने को मिल सकता है क्योंकि केटिजन का जो pre-market price सेल रहा है उससे आप अंदाज लगाएंगे तो यहाँ पर इसका supply आपको समझ में आ जाएगा और supply समझ में आ गया इसका मतलब आपको price भी यहाँ पर अंदाज लग जाएगा pre-market में ही दिखा देते हैं बीडगेट के उपर यह pre-market में available है काफी लोग यहाँ पर यह कह रहे हैं कि levels को upgrade करना मुश्किल है मेरे साब से भी काफी मुश्किल है लेकिन auto boost का use करिए उससे आपके levels increase हो सकते हैं केट्स का level आपका share जरू कर देना comment box में मेरा तो बहुत कम है इसके बाद यहाँ पर अगर आप फीश वगेरा जैसे कि अभी हम timing के साब साब को बता देंगे यहाँ पर पहले आप इसका supply देख लीजे केटीजन 0.41 डॉलर पर trade कर रहा है price देखे कितना चल रहा है आदा डॉलर almost अब आदा डॉलर चल रहा है इसका मतलब supply कोई बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है billions में नहीं होने वाला है trillions में नहीं होने वाला है supply कम ही होने वाला है लेकिन बहली बात आती है यह pre market पर है अब यहाँ पर spot trading जब available होगी team क्या कहेगी वो team के ओपर है अब यहाँ पर preview में देखिए 0.41 डॉलर पर trade कर रहा है यहाँ पर आपको ketizen का keti token जो है उसका total supply देखने को मिलेगा मात्र 1 billion token अब आप समझे 1 billion token सिर्फ यहाँ पर है जो इनके द्वारा शो हो रहे है supply में अब इसमें changes आना मुझे लगता है possible है यह नहीं होने वाला इतना कम supply हुआ तो यह जो token है ना इसका price 1 dollar हिट कर जाएगा जब यह available होगा क्योंकि 1 billion dollar जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं और अगर आपको यहाँ पर 500-1000 token भी केटिजन ने केटी token दे दिये ना तो आपको लगवग यहाँ पर 1 dollar के हिसाब से 500-1000 dollar मिल जाएगा मतलब 500 और 1000 token देना भी बहुत बड़ी बात हो जाएगी जो सब को नहीं मिलेंगे किसको मिलेंगे जो यहाँ पर सही तरीके से work कर रहा है लेकिन सही तरीके से सिर्फ हम नहीं कहीं लोग यहाँ पर work कर रहे अगर मैं आपको केटीजन के levels बताऊँगा मैंने आपको यहाँ पर पिछला जो वीडियो था वो भी शेयर किया था जिसमें केटीजन के बारे में थोड़ा डिटेल में बताया था किस तरीके से आपको केटीजन पर work करना है अगर आप केटीजन पर जुड़ा हुआ है काफी सारी चीज़ें जो आपको clear हो जाएगी उस वीडियो को watch करके कुछ लोगों का ये भी दिक्कत था ये भी कहना था कि आपने यहाँ पर इसे लेड बताया लेकिन मैं आपको बता दू मैंने इसे पहले भी बताया था दिक्कत यह कि काफी hard game है इसलिए मैंने इस पर focus नहीं किया मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया सही तरीके से work नहीं किया लेकिन जिन लोगों ने और सिर्फ ये नहीं कि मैंने यहाँ पर late बताया है मैंने यहाँ पर जब बताया था कई लोग इससे जुड़ा भी है मेरा reference में देखोगे इनवाइटर्स में देखोगे ना तो कहीं लोगों ने यहाँ पर work करके अपना level अचीव किया हुआ अच्छा खासा level तो अगर आप यहाँ पर जुड़ते हैं तो मेरा काम है आपको project share करना मैं उस पर work कर रहा हूं और नहीं कर रहा हूं यह देखिए मेरा level काफी काम है कहीं लोग कह रहा है अब मिझे level बढ़ाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा पहली बात मुझे यहाँ पर level बढ़ाने के लिए यह auto boost लेना ही पड़ेगा यह auto boost लेने के लिए मेरे पास लगबग 3900 अब जहां कर तक बात करूँ फीश की तो फीश कम होते जा रही है मेरे पास तो मुझे यहाँ पर amount pay करना पड़ेगा अब कहीं लोग कह रहें का transaction वगएरा करना पड़ेगा on chain तो on chain transaction कम से कम एक बार तो आप कर लिजे वो यहाँ पर 0.001 के आसपास मतलब 1 cent वगएरा लगता है बहुत कम लग रहा है तो एक transaction आपको complete करना ही करना है दूसरी बात आती है यहाँ पर boost की यह boost का option आपको लेना है या नहीं लेना है तो ले सकते हैं देखो यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ जिसा कि यह 3000 फीश मुझे चाहिए जैसे कि मेरी तो यहाँ पर 1900 है लगबग यहाँ पर 1900 फीश मेरे पास है मुझे चाहिए 3900 तो लगबग मुझे 2000 के आसपास फीश चाहिए 2000 तो यहाँ पर मिल नहीं रही है यहाँ पर 1500 मिल रही है 1500 को मुझे बाई करना है तो मुझे 5 जॉलर देना पड़ेगा यहाँ पर यह देखो 400% का डिसकाउंट बता रहा है यह लगबग 3000 पीस दे रहा है उसके बाद यहाँ पर लगबग 5 जॉलर ले रहा है तो यह वाला मैं ले सकता हूँ 5 जॉलर इंवेस्ट करना पड़ेगा अब इंवेस्ट करना नहीं करना यह आपके उपर डिपेंड करता है इससे ओटो बुस्ट शुरू हो जाएगा आपका लेवल अपग्रेड होगा मेन यहाँ पर यह यह लेवल इंप्रूव होता जाएगा यह वाला लेवल भी इंप्रूव होता जाएगा हो जाएगा अब यह त्याम पर जैसे ल्हेंग ताइमिक चल हाए अच्छा है यहां पर हम कोशिश करते हैं स्टार्ट कर दो हुआ हम रोख देरिये kni dha यह टोटल अप देखे इतना हमाँट मिला हुआए अब यहां पर मेरी nosos fır S machines अब क्या होता है आपकी n Cuando जो है वो deduct होती इसलिए इसको आसानी से ही खेले एक दो बार try करें ज्यादा try ना करें इससे आपका ये वाला balance बढ़ता जाएगा और आपकी fees की संख्या घटती जाएगी अब आपको ये सवाल होगा कि fees घटेगी तो क्या होगा तो fees घटेगी तो भी calculate होगी don't worry यहाँ पर team ने का हुआ है यह फीज जो है वो आपकी usable fees है आप इनका use भी करेंगे तो भी इसका यहाँ पर calculation होने वाला in the end जब यहाँ पर game के results आएंगे और आपको यहाँ पर token distribute किया जाएगा token distribution से जोड़ी process हर एक detail आपको हमाई telegram से मिलती रहेगी इसलिए must day telegram से connect हो जाएए वीडियो के description में दो link है दोनों को join कर लीजे जब तक यहाँ पर withdrawal नहीं होता है सारी updates आपको हम यहाँ पर देते रहेंगे और कोई भी query issue हो comment box में comment कर सकते हैं अब हम आपको मिलते किसी other update के साथ thank you